नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारा सिफल धाम यूटूप चनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात कने वाले हैं तूला रासी फल के बारे में कि यह दिन तूला रासी वालों के लिए कैसा रहेगा, किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा, इनकी लव लाइप कैसी रहेगी, केरियर कैसा रहेगा, बिजनेस और बैपार कैसा रहेगा और स्वास्तिकी महत पुन जनकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका सुबरंग और सुबंग क्या है दोस्तों वीडियो के आंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बैतर बना शकी दोस्तों आपकी वीरासी तूला है तो इस वीडियो को बिलकुल भी मिश्णा करें और इसे आंतों तक जड़ूर देखें वीडियो सुरू करने से पहले मेरे आप लोगा से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ हमें नौटिफिकेशन बैल को दबाएं जिससे समय समय पर हमारे नीव वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंश के तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राश्री वालों के लिए आज का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आज आपके लिए पोजिटिव रहने वाला है दोस्तों किसी समाजी कार का दावित आप पर आ सकता है और आप इसे वह खुबी निभावी लेंगे आत्म विश्वस्त आर्दस को बनाए रखने के लिए आप हर संभव प्रयास करेंगे लक्स पराती में भी निकट समंदी का भी सहयोग प्राप्त होगा किसी खास विशे से समंदी गतिवीदियों में वैस्ता रहेगी और आपको उत्तम जानकारे भी हासिल होगी आर्थिक इत्रितिकुब मजबूत बनाने में आपका प्रयास काफी हद तक कामियाब रहेगा बच्चों के केरियर से समंदी किसी भी समस्या का समाधान भी मिल सकता है दोस्तों कल्यू के महावीर बजरंग वली की किरपा आप पर बनी हुई है दोस्तों आज लाब दायक परसितियां बनी हुई है सुपचिन तक की मदद से आपकी कुई महातो कंच्छाएं भी पूरी होंगे अपना ध्यान व्यर्थ की गतिविदियों से हटा कर सिर्फ अपने महत्यपुन कारों में ही केंदित रखें विद्यार्थियों को अपने अपर इक्षा में समंदित उचित पर नम हासिल होंगे दोस्तों रिष्टों को मधूर बनाए रखने में आपका विसेश परियास रहेगा अपने कारे को जल्दवाजी की वज़ा सहज तरीके से और सोच समझ कर पूरा करने की कोशिश करें आपके कारेश युगमता से बनते जाएंगे किसी खास काम को निप्टाने की कोशिश कर रहे हैं तो सफलता मिल सकती है कोई सरकारी काम रुका हुआ है तो उसे पूरा करने के लिए अच्छा मुका है घरिल और कामकाजी महिला है अपने घर परिवार के परती जिम्मेदारें को बहतरिन तरीके से निवाने में समक्ष रहेंगे दोस्तों आपके अच्छे कर्म परधान होने के कारण आपको कोई सुपसंदेश या कोई समाचार मिलेंगे जिसे आपकी दिन्चारिया में खुसी भरा बतावरों रहेंगे और आपके घर परिवार में आपको शाहरना भी करेंगे दोस्तों आज गिरिशिती काफी संतोज जनक है इसमें आप अपनी परतिभा को पहचाने और पूरी उर्जा के साथ अपनी दिन्चारिया वा कर्ण परनाली को व्यवस्तित रखें घर में नजदी की समंदियों की आगमन से मरंजन वा उत्सा भरा माहोल रहेगा किसी अनवी व्यक्तिके मार दर्शन से आपका कोई परपटी अथवा रुका हुआ कारहल हो सकता है समाजिक दायरा भी बढ़ेगा सोसाइटी के समंदिक किसी विवादित मामले में आपका प्रस्ताब निरनायक रहेगा जिससे आत्म विश्वाज भी इजाफा होगा दोस्तों नेगिटिव की बात करें तो आर्थिक इस्ति में कुछ उठापटक रहेगी परनतु तनाव लेने की वज़ाए समस्या का समाधान निकालने की कोशिश करें विक्तिकत कारे में अधिव्यस्ता की वज़े से आप अपने परिवार पर ध्यान नहीं दे पाएंगे जिसे उनके नराजगी जहननी पर सकती है आज आप कोई भी कारे करेंगे तो तूरंट सुरू कर दें क्योंकि ज़्यादा सोच विचार करने से उचित समय हाथ से निकल भी सकता है युआ वर्गों को किसी वज़न से केरियर समयंदी योजना पर पूर्न विचार भी करना पड़ सकता है दोस्तों ध्यान रखें कि कोई कारण गुशा करना परिस्तियों को विगाड़ भी सकता है गर की विवस्ता को उचित बनाया रखने के लिए कठोर निन्ने न लें वालकि धेर पुरोग परिस्तियां को सकार्त्मक बनाएं विद्यारती अपनी पढ़ाई पर ज्यादा ध्यान देने की जवरत है इसलिए फिजिल खर्ची पर रोक लगाएं नकार्तमक पढ़ोती कि कुछ लोग आपकी आलोचना और निंदा करेंगे पर तो चिंता न करें आपका आहित नहीं होगा बेतर रहा कि अपने कार में ही व्यस्तर है दोस्तों दूसरों की सहता करने के चक्कर में आपके हाथ से कुछ लाबदायक मोके भी निकल सकते हैं ध्यान रखें कि आपके सरल सबाब का कुछ लोग नजायत फैदा उठा सकते हैं इसलिए अपने योजनावा गतिविदियां को किसी के साथ सेर न करें दोस्तों कोई आपसे चिकनी चिपनी बात करके आपके कोई सिक्रेट बात जाने की कोशिश करेंगे इसलिए दोस्तों किसी को अपने सिक्रेट बात किसी को नहीं बताएं वरना आपको नुकसान ही हो सकता है ध्यान रखें कि आपके बंतिक कारे में अक्सर काटे आने के कारण आपका आलस और लापरावे ही होती है अपने इन आदतों पर काबू पाना जरूरी है अपने वेक्तिगत कारे में किसी बाहरी वेक्ति को सामिलना करें कुभी योजना बनाने से पहले उस पर पूर्ण विचार करना भी जरूरी है दोस्तो जल्दबाजी और भाउकता में लिया गया निन्ने गलत हो सकता है किसी भी असमंजस की स्थिति में घर की वारिस सदस्यों की सला आवसलें छोटी छोटी बातों पर तनाबना हाविर होने दें इसका आसार आपके नीन पर भी पड़ेगा दोस्तो वैबसाई कारपरनाले में कुछ बदलाब होंगे पार्टिर से समिंदी विजनेस में पार्दिस्ता बना कर रखें छोटी सी गलत फिमी से समंदों में दराण आ सकती है इसलिए समय कारपरनाले में कुछ बदलाब होगी जो की सकरतमग रहेंगे अवस्ता समिंदी नए कामस की सुरुवात करने के लिए अनुकुल समय है आज अधिकतर समय मार्केटिंग देथा बाहरी गत्तिविदियों को पूरा करने में ही व्यस्त हो जाएंगे सरकारी सेवरात लोगों को किसी परकार की समस्या में फसा सकती हैं इसलिए सावधान रहें दोस्तों व्यवसा में कोई पार्टन से समंदी कोई विचार बन रहा है उसके संदर में उचित सोच विचार जरूर करें पुराने परकोटी के सेल पर से समंदी व्यवसा में महतपुन डील होने की संभावना है वर्किंग महिलाएं अपने कारे को लेकर कुछ तनाव गरस्त रहेंगे दोस्तों आज दिन के वैबसाई वैबस्ता में सुधार हो सकता है जैता काम समय पर पूरे हो जाएंगे छोटी मोटी परिशनियां आ सकती है लेकिन आप योगता दोरा उनका निवारन करने में समख्च रहेंगे और फिस में चाफलूस लोगों के परभाव में ना आकर अपने कारे में ही ध्यान दें दोस्तों भगवान हनुमान जी की किरपा से आप वैबसा में कोई भी पुंजी लगाएंगे तो आपको आवसी लाब मिलेगा क्योंकि आपके पुराने अच्छे कर्म परदान होने के कारण बजनग वली का आसिरवाद आप पर बना हुआ है और इस आसिरवाद से आप वैबसा में अनेक से उन्नती और अनेक से चमतकारी हासिल करने में समख्च रहेंगे दोस्तों भगवान की किरपा से आप आपकी नसी पलट जाएंगे वर्तमान समय उपलब्दी वाला है इसमें अपने पूरी मेहनतवा उर्जा अपने कारियों के परती ध्यान लगा दें ध्यान रखें कि किसी पॉलिसी व्यापसा के साथ लागाई जगड़े जैसी इस्ति उत्पन हो सकती है इसमें अपने गुस्य का आकरोस पर काबू रखना जरूरी है दोस्तों क्योंकि गुस्या ही आपके लिए एक कमजोरी होगा जो कि आपने तरक्की में आगे नहीं बढ़ पाँगे इसलिए आपने गुस्य को काबू रखें दोस्तों व्यापसा में कर्मचारी का नकार्तमग रवया कार्चेत की व्यासता को खराब कर सकता है इसलिए वहाँ आपकी उपस्तित था एकगरता अति आवनिवार है ओफिस में अपने परजेक्ट पर ज़्यादा ध्यान देने की जोरत है इस परजेक्ट को पूरा करने से आपकी परमोशन भी संभाव है दोस्तों अपने केरिर को वहतर बनाने की जूनून आपको सफलता देगा हाला कि व्यासा तथा नोकरी दोनों छेतरों में किसी परकार की राजमिती का सामना करना पड़ सकता है नोकरी पेसा लोगों को कोई ओफिसियल ट्रेवेलिंग का ओडर आ सकता है उहीं बात कलता लव लाइब की परवार जीवन में किसी परकार की गलत फेमी की वज़े से नोक जोक रह सकती है माहुल को मधुर बनाने के लिए कुछ मनरजन डीनर यादी जैसे प्रोग्राम बनाए दोस्तो किसी अन्यवेक्ति की वज़े से विवाहिक जीवन में तनाव उत्पन हो सकता है इसलिए सावधान रहें प्रेम परसंग प्रगाड होगी पति-पत्ने की बीच कुछ सुखत बतावरन रहेगा पर तो यह भी ध्यान रखें कि विवाहतर समंद का असर आपके छवी को खराब कर सकता है आपकी समस्यां को सुल्जाना में जीवन साथी तथा परिवार सदेश्चन का पूर्ण सहयोग रहेगा तथा आपसी समंद भी सोधारपूर्ण बने रहेंगे दोस्तो किसी पुराने मित्र से मुलकात होगी तथा पुराने सुखनामा यादें भी ताजा होगी घर का बतारण भी मांगल में बना रहेगा घर की विवस्ता को लेकर पति-पत्ने की बिच कुछ विचारी मद्भेद रहेंगे वियर्ष्ट के प्रेम समन्द में अपना समय नशना करें दोस्तों आपके स्वास्त में पिछले कुछ समय से चल रही स्वास्त समन्दी दिक्क्यते से रहात मिलेगी तथा आप खुद को उर्जवान तथा सकार्तमों महसूस करेंगे अज खासी जुकाम जेसी परेसानी को लपारवे में न लें अपना उचित ईलाज आवस्वाश करवाएं दोस्तों स्वास्त के परतिस सचितवा साबधान रहना जरुरी है जरासी लपारवे आपके लिए परेसानी का कारण बन सकती है बरतबान मोसम से अपना बचाव रखें, खांसी जुकामजी से एलर्जी होने की आसंका है असंतिलित खानपान की वज़े से पेट कुछ खराप रह सकता है बोजन में सिर्प मोसमी चीजों को ही सामिल करें चरिशना बात करताब के उपाय के बारे में दोस्तों मंगलवार की दिन एक लोटा जल लेकर हनुमान जी के मंदिर में जाएं और उस जल से हनुमान जी की मुर्ती को इसनान कराएं पले दिन एक दाना सावुद उड़त का हनुमान जी के सीर पर रखकर एक गारप परिकर्मा करें और मन ही मन अपने मनुकामनाय हनुमान जी को कहें पिर वो उड़त का दाना लेकर घ़र लोटाए ता उसे अलगरग दें इसे आपके सभी मनुकामनाय पूर्ण हो जाएंगे और आपके सभी बिगड़े हुए काम हनुमान जी की किर्पा से बनने लगेंगे दोस्ता आप बात कलेता आपका भागसाली रंग और भागसाली अंक क्या है दोस्ता आपका भागसाली रंग आसमानी है और भागसाली अंक एक है दोस्ता भगवान सिर्राम का आशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कॉमेंट बॉक्स में जैसी रम ज़रूर लिखें और विडियो को लाइक शेर ज़रूर करें धन्यवाद